हेलो इस्टुरेंट्स, माइ नेम इस आरियंद्रिपाल गंगवार, आई टीच, किलास थर्ड, किलास थर्ड है, चैप्टर है आपका फैब में नाउन एंड इट्स यूज, नाउन और उनका यूज, पहले तो आप ये संज़िए कि नाउन क्या होता है, what is noun, नाउन क्या है, नाउन, parts of body का एक, पार्टस आप बोडी होता है हमारा, parts of body में, नाउन, पिरो नाउन, वर्व, एडवर्व, एडजेक्ट, प्रिपोजिशन, कंजक्शन, इंटरिजक्शन होते हैं ने, उसमें से एक one part स हमारा, उसमें से एक जो हमारा part क्या है, नाउन को हिंदी में कहते हैं, संगया, उन नाउन की डैफिनेशन आपको बताएं, आ नाउन is the name of the person, पहलीज अवla भ॥न. आनिमल उन्ठ फ्नल्ड भी होसकता है, यह होसकता है, Noun is the name of the person, palace or thing Animals, EDC मतले इत्यादी और भी चीज़ हो सकती है संग्या बैस सब्द है जो किसी बिस है बस तू, इस्तान का जहां बोद होता है उसे क्या कहते है संग्या कहते है As an example जैसे किसी का नेम हो सकता है नहा हो सकता है गंगा हो सकता है कम्प्यूटर हो सकता है मैन हो सकता है गर्ल हो सकता है किलास हो सकती है गोल्ड हो सकता है ब्यूटी हो सकती है होनिष्टी हो सकती है किसी प्रकार की कई चीज़े जो हमारी क्या हो सकती है यह नाउन होता है क्या होते हैं नाउन होता है किसी ब्यक्ति के लिए प्लेस के इस्तान के लिए थिन बस्तूं के लिए एनिमल किसी जानबर के लिए इत्यादी के लिए जहां प्लियोग किया जाता है उसे क्या कहते है नाउन नाउन इस दानेम अब दापर्सं प्लेस ऑ थिन संग्याव है जो किसी विशिश ब्यक्ति इस्तान का किसका बोद होता है किसी बिशेज इस्तान है, किसी व्यक्ति का बोद होता, उसे क्या करते हैं, संग्या करते हैं, as a definition, एक definition और भी हो सकती है, everything around us has a name, everything around us has a name, people, palace, animal, and thing, have names that we call noun, कि everything around us has a name, everything around us has a name, people, palace, animals, and things have names that we call noun, understand, noun is the name of the person, palace, of thin, and animal, ठीक, आप definition हो सकती है, understand, definition learn करना है आपको, अब आता है, कि noun, जो है हमारा, यह क्या क्या हो सकते हैं, noun, noun में हमने आपको बताया, किसी व्यक्ति का नाम हो सकता है, हम्, जैसे सीता, कीता, राम, सीाम, हो सकता है नहीं, किसी जाती का मतलब हो सकता है, जैसे मेन, गर्ल, जिस्कूल, बौय, किसी समू का हो सकता है, किलास, имеет, मतलब किसी कोई, बहुमूल कोई चीज ओसकती है जैसे हम कहें गोल्ड, सिल्वर, बूर्ड बगएरा कोई हो सकती है, ब्यूटी हो सकती है, होनिश्टी हो सकती है, इस तरह कि क्या होंगे हमारे, यह सब क्या होंगे हमारे, नाउन होगे, ठीक, अब बात आती है, हमारी नाउन के टाइप क्या ह होते हैं आखिर नाउन के कैंट्स कितने होते हैं तो हमारे नाउन जो होते हैं five type के नाउन होते हैं हमारे कितने type के नाउन होते हैं five type के सबसे पहले होता है हमारा proper नाउन दूसरा होता है हमारा common नाउन third number होता है हमारा collective नाउन फिर होता है material noun फिर होता है abstract noun proper noun को हम हिंदी में कहते हैं proper यह ब्यक्ति बाचक संग्या ब्यक्ति बाचक संग्या होता है proper noun क्या होता है ब्यक्ति बाचक संग्या जिसमें किसी ब्यक्ति के बारे में किसके यानि किसी भी भ्यक्ति के बारे में जैसे मपंडन किया जाय है उसे क्या कहते हैं Darkly Wachak-sanghyya क्या कहेंगे उसे vitrober नाउन कहेंगे understood समझा एंगे अन्य ने सब प्रोपर नाउन कहेंगे इससे हम कह सकते हैं इसकी डैफिनेशन प्रोपर नाउन की Anon which is used for a particular person, palace or thin, is called a proper noun. Understand? A noun which is used for a particular person, palace or thin, is called a proper noun. It brings with a capital letter. These will start a full letter by capital with a capital letter. What can they spell? Proper noun? Any person has a name as a person, is Mahon, Sahun, Seeta, Ruth, same Teeth... WILLIAM privilege can happen like Delhi, Niagara, Mumbai... Как can anyone name be? Makes not have a name of the books, ingles or Raaman, Mahawarat, get alición, any stranger they can name. कोई रिवर्स की नदिएंके नाम रसकते हैं गंगा, एंगणा, अधिर अधिवयग , कवेडि, मॉन्टेश के हमालाइ, विं बिंदयान चलõप , मॉन्मेंट्स , ताहज , एड़ एड़ फोल्च , तु क्यों होते हैं, क्यों होती हैं, मॉंश्प्रेटिफल फुल्टिंश के ली ठीक है, किसी नुज पेपर का नेम हो सकता है, the Indian Express, the Hindustan Times, Amarujala, Dhanic Jagan, फेस्टिवल हो सकते है, Holy Deepa यीदितियादी, अंडेस्टेंड समझे है सभी, कि प्रोपर नौन क्या होता है, a noun which is used for a particular person, palace or thin is called a proper noun, understand, proper noun as a, जैसे December, proper noun का एक्जाम्पल है, सीता है, महाराना प्रताब है, कालिदास है, पुस्पा, रामायन, इती सीत्यादी, अब number two आता है, second पर आता हमारा common noun, common noun को हम कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, बताइए, common noun, जाती वाचक संग्या, क्या कहते हैं हिंदी में, common noun को, जाती वाचक संग्या, as a definition, a common noun tells about that same class of any person, palace of thing, a common noun tells about the same class of any person, palace of thing, जिसे कोई चीज़, जिसके बारे में, same class के एक ही बारे में बढ़नन करेंगे, उसे क्या कहते हैं हम, common noun कहते हैं, same class का होना चाहिए, same मतलब होना चाहिए, जिसे मैन है, गर्ल है, स्कूल है, वाई है, पैरेंट्स है, सब same class है, तो same class के जहां पर होंगे हम, एक ही class के तो वो क्या कहेंगे हम, उसे जाती बाचक संग्या कहेंगे, या common noun कहेंगे, वाई गर्ल, भूमैन, मैन, ट्रेन, एनिमल, सिटी, विलेज, रिवर, टाउन, all common nouns, six samples होते हैं, होते हैं, नमबर नेक्स आता है, हमारा अगला जो noun क्या कहेंगे, समू बाचक संगाजस में किसी का समू हो, ऐसे समू, समू के रूप में कोई कालिय करता हो, समू हो, उसे हम क्या कहेंगे, collective noun, definition देगे, a collective noun is a group, a collective noun is a group or collection of person or things, कि ऐसी कोई चीज, ऐसी संग्याज, जिसमें कोई ग्रूप के रूप में कोई कारिय करता हो, और जिसका collection करता हो, उस व्यक्ति को क्या कहेंगे हम, उसे क्या कहेंगे, collective noun, कहेंगे, जैसे लैबरेरी, लैबरेरी में एक साथ बच्चे बैठते हैं सभी, समू ग्रूप में, पुस्तकों का संग्रे, पुस्तकों का संग्रे, जहां बहुत सारी किताब होती हैं, उसे क्या करते हैं, पुस्तकाले, किलास, कक्षा, बिध्धारती बैठते हैं, बैठते हैं, बैठते हैं, होता है, आर्मी, सेना का संगू, होता है, समझ रहा हैं सभी, सूइट्स, हैं होती है बहुत सारी लट्डू बर्फी सबी समझ रहे हैं अब नेक्स आता है हमारा नबर फोर material noun material माने होता है पदार्त बाचक संग्या हिंदी में कहें कि एक पदार से दूसरा पदार्त तयार हो सके उससे क्या कहते है material noun एक से दूसरा पदार्त लेकिन ऐसे English में क्या कहेंगे this exam definition English की definition सुनो a material noun is the name a material noun is the name of substance of which thing are made. A material noun is the name of substance of which things are made. A material noun पदार्चबाचे संग्या क्या कहते हैं? उस नाम को कहते हैं जो substance of which the things are made. जो एक चीज से दूसरी चीज तियार हो सके, एक पदार से दूसरा पदार तियार हो सके, उसे क्या कहेंगे हैं? material noun कहते हैं, a material noun is the name of substance of which things are made. एक चीज तियार होती हैं? दही होता है, मठा है, घी है, पनीर है, किस से तियार होती हैं ये? किस से तियार होती हैं? मिलक से तियार होती हैं, तो यह क्या कहते हैं, as a example of material, now, gold है, silver है, wood है, iron है, marble है, gold से देखो, कितना सारी material त्यार हो रहे हैं, gold, सोने को जानते हैं, अब, उसी नहीं हो रहे हैं, हीरे जबारा त्यार होते हैं, diamond है, ऐसे हम कह सकते हैं, silver है, silver से देखो, बूर्ड लखड़ी देगे, कितना furniture नहीं है, बूर्ड लखड़ी से, अब, नहीं है, कितना सारा furniture त्यार होता होता है, किस से त्यार होता है, लखड़ी से, iron लोहा, लोहे कि यह आपने देखा है, किस के example है, this is example of material, now, समझ रहे हैं, अब नेक्स आता है, हमारा लाज्ट, नंबर फाइव, अप्स्टरक्ट नाउन, कौन सा नाउन आता है, अप्स्टरक्ट नाउन, अप्स्टरक्ट नाउन को हम कहते है हिंदी में बोह एंगए गुण वाचकसंगया। सहिंगते हैं तो और गुण binary में Ț्पorta कर sighs what एपजाएं किसी गुण का बहाब हुँ गुण वाचक जिसमें किसी कोई न्यいた फॉराई इसकी definition बताएं आपको An abstract noun is the name of some feeling, quality, state, action or idea We can feel or think I what can see or touch it An abstract noun is the name of some feeling, quality, state, action or idea We can only feel or think it what can not see or touch it कि ऐसी चीज़ को हम abstract noun कहते हैं जिससे हमें केवल उसकी quality का पता लग जाए, action का पता लग जाए उसके बारे में feeling हो जाए, लेकिन हम क्या करते हैं? केवल feel unwap कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं, सोच सकते हैं लेकिन उसे टच करके नहीं देख सकते हैं, टच करके रेखें, टच करके उसे नहीं देख सकते हैं उसे क्या कहते हैं, अब श्ट्रक नाउन कहते हैं, understand, सब को समझवा रहा होगा जहते हैं सुन्दर्ता सुन्दर्ता उटच करके निए दूर से देखते हैं में फिल हो जाता है हमें इस चीजों को हम क्या करते हैं हीट कहते हैं गर्मी होता है कर से फिल होता है अनते नाउन होता हहता है अ कि यह ईजुछ है आग सो आहितना च्वीज उन च्थाल हुड़ा आपको नाउन बता pension मैंने आपको बताए नाउन के बारे में नाउन कितने बताए फाइब टाइब के आपको नाउन बताए प्रॉपर नाउन कॉमन नाउन कॉलेक्टिव नाउन मैटेरियल नाउन अफ्ट्रेक्ट नाउन फाइब टाइब के नाउन बताए सब के बारे में बताया, प्रोपर नौन बेक्ति वाचक संग्या बताया, कॉमन नौन जाति वाचक संग्या के बारे में बताया, कॉलेक्टिव नौन समू वाचक संग्या के बारे में बताया, मैटेरियल नौन पदार्त वाचक संग्या के बारे में बताया, और अवश्टक न निमें जो है हमारे प्लोपर नाउन प्लोपर नौण कौन-कौन सा है इसमें आप दोढू gefragt यह ऐराम है, दसरत हैं, तेल वीजन है, RAMIS है, स्री लंका है, स्रीलंका है, दिल्ली है, हम! हैनि महेट है, बैग है, काव है, ऐलिफेंट है, Karl Morning है, छरिता-, हम! है नी? है बलेट हैं, मंग्की है, पैरत है, डियर है, उनमें आप क्या गढ़िसे हैं? इन्हें आप फिल्म इन्हें आप देखेंगे और इसमें हम क्या गरेंगे इसमें आप देख के बताएंगे कौन सा क्या नाउन है अब नेक्ष्ट हमारा जो नेक्ष्ट है वो हमारा है कि हम जो है कुछ हमारे एक्जाम पे लोड़ दिये हैं जैसे पर्सन, पैलेस, अइनिमल और फिंग नाउन की रेफिनेशन होती है जैसे हमने कहा कि पर्सन कौन कौन से राम, रमेज, शर्ता है नहीं और दसराता रभी है, इस्तान कौन सा हो सकता है कानपुरा आघरा परेली दिली कुई भी हो सकता है हमारा एनिमल हो सकता है, कोई ऑनिमल किसी का नेम हम थिंक सो सकती है, यसे गोल्ड, सिल्भर, आइरन, बूर्ट, मार्वल, आधी हो सकती है हमारी, क्या चूज़ दा राइट एंड भी मतलब कुछ नाम है इसमें, जो हमारी पिक्चर में दिये गए हैं, और जैसे अगर पिक्चर बताई गई है, इसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना है? हमको इसमें नाउन को हमें नेविंग करना है, कौन सा नाउन है? कौन सा इसे लिखा है? लटा इस अ ब्यूटिफुल कल, त जाद होनों क्या हो जाएंगे? प्रॉपर नाउन, सब प्रॉपर नाउन की एक्सामपिल्स हैं यह ज्यादा तर, तो इन्हें हम क्या करेंगे? एक बार इने रिपीट करेंगे, और इने एक बार रिपीट करने के बाद सब की डेफिनेस ने लर्ण करेंगे, नाउन की पूर सब को समझ में आ गया होगा और जो आप इसे लर्म करेंगे थैंक यू